नमस्का, आज इस विडियो में हम स्क्लास 9 के पाठ रीड की हट्डी के बारे में पढ़े हैं चो हमारे सकूट्टीव सिस्टम होती है, मिं आप में सपोर्ट करती हैว ईसीदे बैचने, लेटने, उठने, खड़े होने में अगर हमारी read की hattie strong नहीं होगी, support ठीक नहीं होगा तो हम न ठीक से bad पाएंगे, न लेट पाएंगे, न खड़े उपाएंगे, न चल पाएंगे तो आप read की hattie से इस part का जो chapter का नाम है, इस एक आंकिल का जो नाम है वो इसी के अधार पर रखा गया है कि यहां पर बात हो रही है अपनी self-respect की जिस प्रकार एक read की हड़ी शरीर की बनावट में अपनी महत्वपून भूमी का निभाती है उसी प्रकार एक self-respect भी इनसान को समाज में अपनी जगा दिलाने में महत्वपून भूमी का रखती है तो आई यह पाठ की और बढ़ते हैं और जो यह पाठ है read की अड़ी यह एक व्यंग प्रधान शैली में लिखा गया एक अंक की है एक अंक की आप समझते हैं एक अंक में लिखा गया जिसे हम नाटक भी कह सकते हैं एक ही अंक में लिखा गया नाटक जिसके कोई parts नहीं है इसमें समाज में लड़कियों की उपेक्षा पर ध्यान आकरशित किया गया समान में लड़कियों की उपेक्षा यानि लड़कियों को लड़कों से कम तर समझा जाता है उसको कम समझा जाता है आजके टाइम में तो फिर भी ये चीज़े बहुत कम हो गई है लेकिन पहले के समाने में चीज़े बहुत जादा थी कि एजुकेशन लड़कियों को साथ यहां पर लड़कियों के आत्मसंभान, लड़कियों की शिक्षा, लड़कियों के स्वाभिमान की बात करती है और पार्ट शुरू होता है कुछ इस प्रकार होता है कि इस पार्ट की जो मुख्य नाईका है वो है उमा जो यह पास यानि ग्राजुएटिक लड़की है और इसका रिष्टा होने जा रहा है और इसके जो पिता है वो है राम स्वरूप और उनकी पत्नी का नाम है प्रेमा जो यह दोनों माता पिता है उसका रिष्टा करवा रहे हैं कहां गुपाल प्रसाद जी के बेटे शंकर के स तो यह जो नाटक है कुछ इस प्रकार शुरू होता है नाटक की और बढ़ने से पहले इसे कांगी की और बढ़ने से पहले यही कहना चाहूंगी कि अगर आपने अभी तक मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजे ताकि आगे आने वाले वीडियो इसके अप्डेट सबसे पहले आपको मिले साथ ही साथ इस वीडियो को पूरा देखे ताकि आप इस पार्ट को अच्छे से समझ पाए वह अंत में इस पार्ट के प्रशन उत्रों की भी चर्चा हम करेंगे तो चलिए पाठ की और बढ़ते हैं तो तो राम स्वरूप ने नोकर को का था आप चादर लेकर आओ बिछाने के लिए लेकिन वो चादर की जगा क्या मांगता है अपने माली की धोती तो इस पर क्या होता है जो प्रेमा यानि जो मालकिन होती है वो बिगडती हुई यानि गुसा करते हुई अपने पती के पास आती है और कहती है आप दोती का क्या करेंगे इस पर राम सुरू प्रेमा को बताते हैं कि उसने बिछाने वाली चादर मंगाई है उसने दोती नहीं प्रेमन नोकर को अर्मारी से चादर लाने का आदेश दे देती है यह एक नॉर्मल सी कहाने चल रही है तो आप ध्यान से समझेगा सुनिएगा आप बड़े अच्छाने से समझ जाएंगे सिर्फ एक अभी कहाने चल रही है जहां पर एक सीन चल रहा है कि जो राम स्वरूप ह मुजिकल इंस्टूमेंट है वो भी माँ पर रखवा लेते हैं तभी उनकी जो पत्नी है प्रेमा वो उन्हें बताती है कि बेटी उमा जो रूठी हुई है अभी तक इस पार्ट में यह नहीं बताया गया है कि उमा क्यों रूठी हुई है वो तो हम पार्ट को पूरा होगी इसलिए वो रूठी हुई होगी वे ना तो पाउडर लगाने को तयार है ना शादी के लिए उत्साहित है और ना ही वो एक्साइटीड है अपनी शादी के रिष्टे के लिए राम सुरूप पत्नी को कहते हैं कि बेटी को सम्हालने वह समझाने की जिम्मेदारी तु कि उसको उसकी पढ़ाई लिखाई ने बिगाड़ा है अगर हम उसे कम पढ़ाते लिखाते तो आज हमारे कंट्रोल में होती यह पहले के दौर में या आज के दौर में भी कहीं जगवाँ पैसा माना जाता है कि लड़की अगर जादा पढ़ी लिखी होती है तो वो काबू उस मतलब control से बाहर हो जाती है, उसको काबू करना मुश्किल हो जाता है, तो यहाँ पर भी वही बात की जा रही है कि वो जादा पढ़े लिखिया है, तो इनको लगता है वो उनके control से बाहर है, अगर कम पढ़ाते लिखाते तो वो हमारे according चलती, आगे बढ़ते हैं, वह युँ तो वकील है, और सभा सुसाइटियों में भी झाते हैं, यानि वो खुद पढ़े लिखिया है, लेकिन बहू उनको कम पढ़े लिखी चाहिए, और वं तो भू अधिक पढ़े लिखियी नहीं चाहते हैं, क्यों निचाते हैं? क्यों कि लोगों की, मैंने आपको धानना mentality ये है कि जादा पड़ी लिखी वह हुआएगी तो वो आपकी control से भाहर होगी आपकी बाते नहीं मानेगी अपने दिमाग चलाएगी अपने according चीजों को करेगी तो इसलिए वो खुद पड़े लिखे ये है कि बड़े लिखे हो गया कि कल को बच्चा हो तो उसको पढ़ा लिखा ले बसे पाड़ाई लिखाई आते हो नोकरी वहुकरी करने की बात ना करेiliy उसलिए भी उनको कम पड़ी लिखी बहु चाही है। वो कहते हैं कि पड़े लिखे होने के बाद भी कैसी दकियानूसी सोच है। उनका बेटा तो बाप से भी आगया है। यानि वो वकील है तो उनका बेटा जो है उनसे भी आगया पढ़ाय लिखाई है। वह BAC करने के बाद medical college में student है परन्तु लड़की वह भी कमपड़ी लिखी चाता है यानि उसके बाप की जो सोच है उसके गुपाल पर साथ की जो सोच है वह उसके बेटे शंकर की भी सोच है वो भी कमपड़ी लिखी पतनी चाता अपने लिए इतना बताकर राम स्वरूप पतनी को कहते हैं कि वह बेटी उमा को समझा बुझा कर ठीक धंग से नीचे ले आए बाते चली रही होती है कि इतने में नौकर आके बताता है कि बाहर कोई गैस चाये अतिथी आये वे जल्दी से हार्मोनियम को ठीक जगा पर रखते हैं और नौकर को मखर लाने के लिए भेज देते हैं बाप गुपाल प्रसाद अपने बेटे शंकर के साथ प्रभेश करते हैं यानि वो उमा को देखने आये हैं और वो आ जाते हैं राम स्वरूप नमस्कार करके उनका स्वागत करते हैं तथा उने बिठाते हैं लड़के शंकर की रीड कुछ जुकी हुई है अब यहाँ पर देखें दो अर्थों में लेलिया गया है रीड की हड़ी यानि चो लड़का आया है उमा को देखने वो कुछ उसकी हड़ी भी जो है रीड की हड़ी वो जुकी हुए है यानि वो जुबकर बैठता ě, जुबकर चलता तो यहाँ पर एक तो फिजिकली बात हो यह शारी रिक तोर पर और साथी साथ 380 यहां एक मैसिज भी दिया गया जो मैंने आपको शुरू में समझाया है कुशल शेम पूछने के बाद यानि हालचाल पूछने के बाद राम सुरूप शंकर से पूछते हैं कि अब उसकी पढ़ाई का आखरी साल होगा और वो लड़के से पूछते हैं कि अब तो तुम्हार लास्ट एर होगा पर शंकर बताता है कि नहीं उसके दो साल अभी और बाकी है इतने में गुपाल प्रसाद यानि शंकर के पिता कहते हैं कि बास्तम में ये एक साल बिमार हो गया था जिसकी वज़े से अब इसकी पढ़ाई पूरी नहीं हो पाई है आगे चलते हैं गुपाल प्रसाद अपने जमाने की बाते याद करते हुए कहते हैं अब क्या हो रहा है ये बुज़ूर्ग लोग बैठे हैं यानि एजिट लोग बैठे हैं और शुरुआत करते हैं गुपाल प्रसाद अपने जमाने की बातों को याद करते हैं कि वे जब जब जवान उम्र में थे तो स्कूल से आकर दरजनों कचोड़ियां खा जाते थे दरजन यानि 12 की काउंटिंग होती है दरजनों कचोड़ियां खा जाते थे फिर भी खाने की समय भूख लगती थे और फिर भी जब खा प्रॉब्लम है और खाना पीना भी कम है वो compare कर रहे हैं तो वो अपने जमाने की बात करें फिर भी पढ़ने लिखने का रोब दिखाते हुए कहते हैं कि एक बार पढ़ने बैठ थे तो बारा घंटे तक बैठ पढ़ते रहते थे उनके जमाने का metric pass भी आज के MA से अच्छी अ दिखाता था यानि उस जमाने में जो हम 10th कर रहे थे और आज के time में जो बच्चे MA कर रहे हैं वो compare कर रहे हैं कि उस जमाने की 10th आज के बच्चे जो MA कर रहे हैं वो उसके बराबर हैं राम सोरूप गुपाल प्रसाद की बातों का समर्थन करता है तो शंकर ही ही करके हसता अचानक गुपाल प्रसाद राम सुरूप से कहता है कि अब सीधे बिजिनस की बात करते हैं और राम सुरूप ये बिजिनस शब्द सुनकर घबरा जाता है अब यहाँ पे ध्यान दीजिए कि वो एक लड़की देखने आये हैं एक पिता के साथ वो बाते कर रहे हैं उसकी के साथ रिष्टा जोडने आये हैं और उसको भी वो बिजिनस शब्द के साथ जोड़ रहे हैं तो यहाँ इसे उस इनसान की सोच का पता चलता है फिर वह पीछे वाले कमरे से चाय और मिठाई नाश्टे की द्रे उठाने चले जाते हैं कौन उमा के पिता गोपाल कैसी है फिर वह शंकर को सीधे बैटने के लिए कहते हैं बैकबोन सीधी करने के लिए यानि वो कह रहे हैं कि तुम लड़के हो यह दिखाना चा रहे हैं कि तुमा लिए बहुत प्राउड की बात है तुम लड़की देखने आये हो तु सीधे हो के बैठो ऐसे जुखकर शर पाल ही नहीं उटता था, वे शंकर से पूछता है, शादी तै करने में खुपसूरती का हिस्सा कितना होना चाहिए, गुपाल परसाद बात को काटते हुए कहते हैं, लड़की का खुपसूरत होना निहाइद जरूरी है, यानि रामसवप रूरूप कहा रहे हैं कि लड़की क खुपसूरत भी हम लोगों के टाइम इतना मायने रखता था, फिर वो शंकर से क्वेशन करते हैं कि तुम्हाले ब्यूटी कितनी इंपॉटेंट है, लेकिन यहाँ पर गुपाल परसाद बात को काटते हुए कहते हैं कि खुपसूरत होना भी बहुत जरूरी है, चाहे इसक अपने आपको प्रेजेंट टेबल और खुपसूरत दिखने के लिए पाउडर लगाना पड़े, पर खुपसूरती, यानि जो लुक्स है, वो फस्स प्रायर्टी है, क्योंकि घर की ओरते जाजी नहीं होती, और जो घर की महिलाए हैं, अगर खुपसूरत बहुना हो, तो अगरी नहीं करती, गुपाल प्रसाल लड़की की पढ़ाई के बारे में सपष्ट कहते हैं, हमें जादा पड़ी लिखी लड़की नहीं चाहिए, कौन भुकतेगा उसके नकरों को, यानि उनकी सोच फिर देखी आप, कि यहां पर उनकी सोच क्या है, कि जो पड़ी लिखी लड़की हैं, उनके नकरे जादा होते हैं, पड़ी लिखी लड़की जो होते हैं, वो जैसे बोलेंगे, वैसे करेगी, तो उनकी सोच है कि पड़ी लिखी लड़की आएगी, तो नाज नकरे करेगी, और कौन भुकतेगा उसके नकरों को, बस हद से हद मैट्रिक पास होनी जिए उसका बेटा शंकर भी समर्थन में कहता है और वो भी अपने पापा की हां में हां कहता है कि जी हां कोई नोकरी तो करानी नहीं है जो जादा बड़ी लिखी बहु हम ढूनेंगे कुपाल प्रसाद कहता है यानि जो शंकर के पिता वो कहते हैं लड़के के पिता लोग कहते हैं जब लड़कों को B.A.M.A. पढ़ाया है तो बहुए भी ग्रैजूइट लो और हमसे लोग कह रहे हैं यानि वो बता रहे हैं कि लोग हमसे कह रहे हैं कि जो लड़के हैं उनको तो पढ़ लिखना होना बहुत ज़रूरी है उनको तो भार जाना है नौकरी करनी है पैसे कमाना है पर तो अकाम में पढ़ कर काबिल होना अगर और और भी अंग्रेजी एक बार पढ़ने लगी और पॉलिटिक्स पर भैस करने लगी तो ग्रस्ती कैसे चलेगी और वो भी सब चीजों में बॉल भो गई तो घर कौन समा लेगा तर्क देते हैं जनाब मोर के पंक होते हैं मोर नी के नहीं शेर के बाल होते हैं शेर नी के नहीं कुछ बातें दुनिया में ऐसी हैं जो सिर्फ मर्दों के लिए हैं उची तालीम भी ऐसी चीजों में एक है और फिर वो compare करते हैं कि जो share, मतलब आप समझी गए होंगे, यानि वो compare कर रहे हैं, male और female का, चाहे वो जानवर हो, चाहे वो इंसान हो, तो यहाँ पर education को भी, यानि शिक्षा का अधिकार सिर्फ पुर्शों के लिए उनकी सोच यहा आप गुपाल प्रशाद की सोच है कि शिक्षा का अधिकार सिर्फ और सिर्फ मर्दों के लिए, और अभी तर बात हो रहे थी कि जो शिक्षा का अधिकार है सिर्फ लड़कों के लिए, लेकिन फिर आगे चलके, अब उमा का प्रवेश होता है, उमा आती है, नाश्ता देखकर उन दोनों बाब बेटों को ऐसे लगता है कि चश्मा तो से पड़े लिखे लोग ही लगा सकते हैं, यानि ये पड़े लिखी है और हमसे जूट बोल गी हैं, तो आगे देखते हैं, चश्मा देखते हैं, गुपाल प्रसाद और शंकर चौंक पड़ते हैं, राम उसको उमा की चाल ढाल और चहरा पसंद आता है, उमा से कुछ गाने को कहते हैं, उमा मीरा का भजन सुनाती है, मेरे तो गिरधर गुपाल दूसरा ना कोई, उसके स्वर में तलीनता और मधूरता है, यानि वो गाने में खोई हुई है, अचानक उमा की आखे जो है ना, शं जाती है, गुपाल प्रसाद उमा से पूछते हैं, क्या उसे पेंडिंग नेंडिंग आती है, राम सुरूप कहते हैं, कमरे में तंगी सारी तस्वीरे उसी की बनाई हुई है, फिर सिलाई के बारे में बाते होती है, राम सुरूप कहते हैं, घर के सारे कपड़े यहां तक क उसकी कमीजे भी उमा सिलती है गुपाल प्रसाद पूछते हैं बेटी कुछ इनाम बिनाम भी जीते हैं उमा चुप रहती है राम सुरूप सफाई देते हैं यह बिचारी शर्मा दे यान अभी तक उमा ने कुछ भी नहीं बोला तो इस पर भी गुपाल प्रसाद उसको टोन भागता है गुपाल प्रसाद रूखे स्वर में कहते हैं जरा इसे भी मूँ खोलना चाहिए इसे भी कुछ बोलना चाहिए आप ही हर बात का जवाब दिये जा रहे हैं वो मद्रिड स्वर में कहती है पिर रुमा को गुस्सा आ जाता है सारी बाते सुनने के बाद क्या जवाब दू बाबुजी जब कुरसी मेज बिक्ती हैं तो दुका अंदर कुरसी मेज से कुछ नहीं पूछता सिर्फ खरीदार को दिखा देता है पसंद आई तो ठीक है वरना ये महाशे जो मेरे खरीदार बनकर आए है यानि यहापर जो बिजनस ये करने आए हैं इनसे जरा पूछिए कि क्या लड़कियों के दिल नहीं होते क्या उनको चोटने लगती क्या बेपस भेड़ बकरिया हैं जिनने कसाई अच्छी तरह देख भाल करके और अपने साथ ले जाएगा यानि वो उसके साथ ऐसा ही बेहेव कर रहे हैं प्वेशन किये जा रहे हैं क्या आता है क्या नहीं आता चल के दिखाओ बैठ के दिखाओ गानागा के दिखाओ यानि हर चीज की जा रही है तो वो compare कर दी अपने आपको अब कुपाल प्रसाद ने उमा की सारी बाते सुनी और उसको गुस्सा आ जाता है और वो उसको इसे अपना अपमान समझते हैं उमा कहती है और आप जितनी देर से मेरा नापतौल कर रहे हैं जर अपने इस सहामचादे से पूछिए कि अभी पिछली फरवरी में ये लड़कियों की होस्टल के इर्द गिर्द गूम रही थे और महां से कैसे भागाये गए थे यानि उमा शंकर को पहले से जानती है अब अब वेस है उसने शंकर की पोल पट्टी खोली तो साथ की साथ उसकी भी खुल गई कि कॉलिज तो हैं पर गुपाल प्रसाद उसकी इस बात को पकड़ लेता है तो क्या तुम पढ़ी लिखी हो उमा कहती है हाँ मैं भी ये पास की है कोई चोरी नहीं की है नहीं आपके पूत्र की तरँ तांजनक करती फिरते हो और कायरता दिखाती हो मुझे अपनी इजट और मान का खयाल है और मुझे अपनी रिस्टेक्ट का ध्हान है आपके बेटे की तरा नहीं इंगे के लड़कियों के असपात तांजनक करते हो जिसको अपनी इजदत का कोई खयाल ही नहीं और आप मेरी पूछताच कर रहे हैं मेरी पूछताच करने से पहले यानि इन बातों का ये भी मतलब है कि आप अपने बेटे के बारे में जाने है कि आपका बेटा क्या है गुपाल प्रसाद उमा की पढ़ाई की बारे में सुनकर उखड जाते हैं उनको घुसा आ जाता है और इस पर भी अपनी बेटे की बात तो चलो भूल गए वो लड़कियों के ऑस्टल के पार गूमना था यहाँ पर उमा की बात वो क्याच कर ले गए कि ये पड़ी लिखी है और कहते हैं वैसे सरासक धोका कहते हैं कि बी ये पास हो गजब हो जाता जूट का भी कुछ ठिकाना है वे वापस जाने लगते हैं उमा आखरी चोट करती है और आखरी बार बोलती हुए कहते हैं जरूर चले जाए लेकिन घर जाकर जरह ये पता लगाईएगा कि आपके लाड़ने बेटे की रीड की हटी है भी या नहीं यानि उसकी कोई सेल्फ रिस्पेक्ट है या नहीं यानि बैगबोन बैगबोन गुपाल प्रसाथ अपमाने थोकर वापस चले जाते हैं राम सुरूप धम से सोफ़े पर बैच जाते हैं अब यहां पर जो है बात हो रही थी सेल्स रिस्पेक्ट की शुरू में नहीं बताया था यहां चाप्टर का नाम रीड की हड़ी इसलिए रखा गया है क्योंकि यहां पर बात हो रही है अपने स्वाभी मान की यहां पर बात हो रही है शिक्षा की यहां पर बात हो रही है कंप्यारिजन की कि यहां पर लड़कियों को हर चीज में हर फिल्ड में कम समझा जाता है चाहे वो शिक्षा ही क्यों ना हों। प्रेले के जमाने में और आज के ताइम पर भी कई जगव पर लड़कियों को शिक्षा के अदिखाद से बंचित रखा जाता है। तो यह पार्ठ पूरा उसी पर आधारीत है। तो यह जो पार्ट है, यह क्रितिका का है, और इस क्रितिका के पार्ट में से आपको बुल्य पढ़रत प्रशन अधिक पूछे जाएंगे, यानि value based question, जिसमें शिक्षा को अड़ कर लिया गया है, जिसमें शिक्षा के उपर प्रशन आ सकता है, लड़के लड़कियों के पर पूछी जाए सकते हैं वो प्रश्णा में समझाया है कि पूछा क्या गया है तो इसमें वो जब हम पाठ में बीच बीच में पड़ रहे थे वो बार बजब आपस में बाते कर रहे हैं तो अपने जमाने को जादा अच्छा बता रहे हैं कि रामसरोप और गुपाल प्रसाद दोनों बहुत पुराने, दोनों पुराने जमाने के बुजुर्ग हैं, दोनों को वर्तमान जमाने की तुलना में अपना जमाना याद आता है, और ये स्वभाविक भी है याद आना, आप भी एक एच के बाद अपने टाइम को याद कभी भी कुछ भी ऐसा कोईंसिडेंट हो यह हमें पुराने मित्रों की अपने दोस्तों की आधा आ जाए यह अपने आप मन में आ जाती हैं परंतु इन तुलनाओं को दूसरों के सामने प्रकट करके उन्हें नीचा दिखाना यह गलत है यह तरकसंगत नहीं है ऐसा करनी से ब क्या गलत है क्या सही है यह हम लोगों को बताना है कि क्या सही है और क्या गलत है वो भी सही तरीके से ना कि उनको नीचा दिखाकर यो भी हर जमाने के अपनी स्थितियां होती है जमाना बदलता है तो उसमें कुछ कमियों के साथ कुछ सुधार भी आते हैं परन्तो बुजर्ग लोग प्रायां अपने पक्ष में एक तरफा अनुभव सुनते हैं जो कि तरकसंगत नहीं है यह मनोरंजन के लिए तो ठीक है किन्तो उसका कोई मूल्य नहीं है कोई महतोर नहीं है आईए बच्चों दूसरे प्रशन के और बढ़ते हैं दूसरा प्रशन है कि रान स्वरूप का अपनी बेटी को उच्छी शिक्षा दिलवाना यानि अच्छी हायर एजुकेशन दिलवाना और विवा के लिए उसको चिपा लेना यह विरोधा भाद उसकी किस विवश्टा को जागर करता है कि तो उसने पनी बेटी को उतना पढ़ाया लिखाया जमाने से अलग हज़कर क्योंकि उस समय में बेटी को पढ़ाना बहुत बड़ी बात है वो भी हायर एजुकेशन आज भी पाशालेड होते हैं लेकिन आजकल यह कम हो गई है तो यह जो विरोधा भास है यानि दो चीजे वो साथ लेकर नहीं चल सकता बेटी को पढ़ाया है पर शादी में नहीं बता सकता तो यह उसकी किस मजबूरी को जागर करते हैं आईए इसके उत्तर को समझ लेते हैं प्रशन आप समझी चुके हैं प्रशन अगर आप समझ गए तो उत्तर भी आप समझ गए बस आपको अपनी भाशा का ध्यान रखना है किस प्रकार के शब्दों का चैन करना है किस प्रकार की भाशा का प्रियोग करना है आप जितना शुद्ध भाशा का प्रियोग करेंगे जितना अच्छा आपका उचारण होगा आप उतना ही अच्छा अपना अंसर में उसे उतार पाहेंगे राम सुरूप अपनी बेटी को भी ये पढ़ाता है वैं उसे उच्च शिक्षा दिलवाना अपना करतव्य मानता है परन्तु जब उसके विभा का समय आता है तो उसे समाज की पिछडी मनुभावना का शिकावन नपता क्योंकि समाज पड़ी लिखी लड़कियों को एकसेप्ट नहीं करना चाहता है उस समय की सितिया आज के समय में भी है सितिया पूरी तरीके से नहीं बदली हैं बट कुछ चिंजिस आए हैं कुछ परिवर्तन हुए हैं लोग शिक्षित बहू को सुईकार करने को तैयार नहीं हैं लड़के तता सास ससुल को ऐसे लगता है कि पड़ी लिखी बहू उनके नियंत्रण में नहीं रहेगी वै बात-बात पर नकरे करेगी विरूत करेगी प्रश्न करेगी तता उन्हें चुनाथी देगी वैस बात क लोग पढ़िये की बहु नहीं लाना चाहते हैं। इसलिए वकम पढ़िये की बहु चाहते हैं। इसकारण राम स्वरूप और उमा की स्थिती विचित्र हो जाती है। उन्हें विवा के लिए उमा की उचित शिक्षा को छिपाने के लिए मजबूर होना पड़ता है। तीसरा प्रशन है अपनी बेटी का रिष्टा ताय करने के लिए राम स्वरूप उमा से जिस प्रकार के विवार की उमीद कर रहे हैं वे उचित क्यों नहीं है। सबसे वह जूट एक्सपेक्ट कर रहे हैं। वो अपनी एजूकिशन को छुपाए। तो देखे आंसर को समझत अपनी बेटी का रिष्टा ताय करने के लिए राम स्वरूप अपनी बेटी से उमीद करते हैं कि वह सज धजकर सुन्दर रूप में पेश आए। इसके लिए वे पाउडर आदी बनावती सामत होनों का उप्योग करें। वे आने वाले महमानों के सामने धंग से बात करें अपने व्यवार को शलता से उनका दिल जीत लें। उसमें जो जो गुण हैं उन्हें ठीक तरह प्रकट करें ताकि वे होने वाले पती और ससुर को पसंदा जाए। वे उसे कमपड़ी लिखी लड़की के रूप में भी पेश करना चाहता है। राम सरूप का व्यवार ढों तो अपना मत प्रिजेंट करो। ये जूट पर अधारित हैं भी ये पड़ी लिखी होकर भी उसे मेट्रिक बताना सरासर धोका है। ऐसी ठगी पर खड़े रिष्टे कभी टिखी नहीं सकते। इसी प्रकार पाउडर लगा कर सुंदर दिखना भी धोके में रखने जैसा है राम सरुप के भ्यवार को मुझे नहीं कहें सकते। देखिए ये समाज की स्थिती है ये होता है पर ये गलत है। आप जो हो जैसे हो आपको किसी के साथ जीवन अपना पिताना है तो आप सच्चाई के धंपर ना कि जूटा उस टाइम के लिए थोड़े टाइम के लिए अ अच्छा प्रेजिंटेबल बन जो और अपनी बातों को चुपाओ तो ये गलत है। चौता प्रशन है गोपाल प्रसाद विवा को बिजनस मानते हैं और राम स्वरु अपनी बेटी की उच्छ शिक्षा चिपाते हैं। ये बार-बार प्रशन उठ रहा है। क्या आप मानत प्रस्चुत करना होता है। तो ये पार्ट जो है विवा से संबंदित है लड़के-लड़की की भीदभाव से संबंदित है। ये एजुकेशन भी आईगी। शिक्षा ते संबंदित या बार-बार प्रशन उठ रहा है। उसको पड़ी लिखिय होने के बार वी उसकी एज को चुपाया जा रहा है तो गुपाल प्रसाद विवा को बिजनस मानते हैं इसलिए वे बाचित के बीच-बीच में कहते हैं चलो अब बिजनस की बात कर ली जाए शादी को व्यफसाए मानना पाप है इसे मानव संबंदों की गरीमा कम होती है व्यक्ति वस्तू में बदल जा बात नहीं करें न हम यह रिष्टों के जूनने की बात करें तो उसको बिजनस कहना यह बहुत गलत बात है राम स्वरूप का अपनी बेटी को भीए तक पढ़ाना और फिर उसकी शिक्षा को चुपाना भी गलत है उसे अपनी शिक्षित बेटी पर गर्व होना चाहिए उस उसने समाज की धार्णा के विपरित उसे पढ़ाय लिखाया तो सही किन्तु जब इस कारण रास्ते की बाधाएं आई तो उसे मूँ चिपाने लगा उसका यह व्यावार कायरता पून है उसे समाज में मजबूती से खड़ा होकर उसके लिए योग्य और स्वाभिमानी वर फिर भी कम बुरी है उसका वश चलता तो गुपाल प्रसाज जैसे धोंगियों की बखिया उधेर कर रख देता परंत उसे उनकी कन्या की जिंदगी खराप हो सकती है क्योंकि ऐसा मानज आता है कि समाज में पड़े लिखी लड़की को बर मिलना बहुत मुश्किल है जैसे क इसकतन के मार्धियम से शंकर की किन कमयों की और संकीत करना चाहते है तो इसकतन के मार्धियम से उमा ध्यान दिलाना चाहते है कि शंकर बिना रीड की हड़ी के है जैसा कि हम पाड़ के शुरूर में समझी चुके है रीड की हड़ी यानि बैंक बोन जो हमें सपोर्ट देती अर्थात जिसका कोई व्यक्तित्व नहीं है व्यक्तित्व हीन है उसका कोई नीजी मत्र स्थान या महत्व नहीं है वह अपने पिता के शारों पर ही ही करने वाला विचारा जीव है उसे जैसा कहा जाता है वैसा ही वह करता है वह पिता को उचित अनुचित सभी बातों पर हा करता चलता है ऐसा पती-पती होने योग्य नहीं है शंकर लड़कियों के पीछे लग लगकर अपनी जीट के तुड़वा बैठा है उसका सरयाम अपमान हो चुका है आतहाँ वह अपमानित लंपट और दुष्चरित्र है उसका शरी कमजोर है उससे सीधा तनकर बैठा भी न पता रहा है चटा प्रशन है शंकर जैसे लड़के या उमा जैसी लड़की समाज को कैसे व्यक्तित्व की जरुरत है तरक सही तुप्तर दिजे समाज को शंकर जैसे लड़कों की बिल्कुल भी जरुरत नहीं है यह हम पाट के माद्यम से समझी चुके है जिस समान में शंक विवा कर भी ले तो उसके घर में सदा कलीश रहता है समाज को उमा जैसी लड़कियों की जोरत है ऐसी बहादूर, निडर, स्वाभिमानी, मुखर, विद्रोही लड़किया ही गोपाल प्रसाद जैसे बड़बोले, दिशाब्रष्ट और हिंकारी लोगों को सबख सिखा सकते हैं उमा सत्य और गुडवत्ता पर खड़ी है तो प्रकाश है तो गोपाल प्रसाद अंधिरा जब समान में उमा जैसी रड़किया और बढ़ेंगी तो गुडवत्ता को अपने आप सम्मान मिलेगा हम लोग सुशिख्षिक बहु पसंद करेंगे पाट की जो नाम है उसकी सार्थक तसपष्ट करनी अगले प्रश्ण में दीड़ की हगती तो एकांकी का शीर्षक सार्थक सफल और व्यंग्यात्मक है इस नाटक की मूल समस्य है वर का व्यक्तित्व हीर होना यही शंकर समझदार व्यक्तित्व संपन युवक होता तो गुपाल प्रसाथ की इतनी हिमत ना होती कि वह दो सुशिख्षिक व्यक्सकों के बीच में बैटकर अपनी फुहडबाते करें और शिक्षा को प्रुस्चान दे कमपड़ी लिखी बहु चहाना गुपाल प्रसाथ की जरुरत हो सकती है शंकर की नहीं अगर शंकर अपने पिता के रोवदाव के आगे चूब भी नहीं कर सकता बलकि उनी की हामेहा मिलाता है तो वो उसकी कारता है उस कारता को दिखाने के लिए उसे रीड की हड़ी के मिनन दिखाया गया है इस प्रकार रीड की हड़ी बेंग्यात्मक, संकेत पून, सार्थक और सफल, शिर्शक है जैसे कि हम पार्ट में समझी चुके हैं आठपा प्रश्ण है कत्था वस्तु के अधार पर आप किसे एकांकी का मुख्य पातर मानते हैं क्यों? कत्था वस्तु यनि स्टोरी के अधार पर तो स्टोरी में जो उमा है बोही मुख्य पातर है यसे तो पातर सारे ही है लेकिन मुख्य पातर उमा है क्योंकि कहानी पूरी उसी के उपर है और उसको स्टेबल दिखा है, स्टॉंग दिखा है, साहसी दिखा है, बहादुर दिखा है तो सारी चीज़ उसके अंदर दिखा है और निडर है तो इस वज़े से उमा ही हुई वेकांकी की नाईका है यदि एकांकी में पूरा समय चाहे रहने वाले पातर राम सुरूप गुपाल प्रसाद परंतुव एकांकी के प्रमुक पातर नहीं है, एकांकी की प्रिष्ट भूमी बनाने वाले पातर है एकांकी का नायक वही होता है जो सारी कथा के मूल में हो जो फल का भूकता हो जो अपनी गती को एकांकी को मोर देता हो प्रभावित करता हो एकांकी के धार पर राम सरूप और गुपाल प्रसाद की चारेत्रिक विशेश्टा है लिखनी जो राम सरूप है वो प्रगतिशील है ठीक है यानि प्रगतिशील विचारों का है वो चाहता है कि लड़कें को शिक्षा मिले और वो अपनी बेटी को पढ़ाता भी है बेटक पढ़ाता है और उसका जो व्यक्तित्पे उजवल बनवाता है परंदों वो विवश भी है होगाता पाठकर मादेम से समझे चुके होंगे कितनी जाधा वो बाते करता है अपना अपना की जाधा शॉआफ करता है वो चलाक है वो हनसोर है वो मतलब इधर उदर की चुटिली बाते करके सबका मन लगाए रखता है और लिंग भीद का शिकार है यानि लड़का लड़की में वो भेद करता है गस्वा प्रशन है इकांकी का क्या उदेशे लिए ये कुछ देश्यपूर इगांकी है इसके माद्यम से स्त्रीशिक्षा को समान में स्थान दिलाना ही इसका मोटिव रहा है साथी साथ यहां पर जो लड़के लड़की का भीदभाव किया जाता है लड़की के इतना जाना पड़ा लिखा होने के बावजूद भी इसके शिक्षा को उसके विवा के लिए छुपा लेना ये सबसे बड़ी गलत बात है तो इस प्रकार ये सारी चीज़े इसके अंदर आ जाएंगी समान महिलाओं को चीद गरीमा दिलाने ही तो आपको उनकों से प्यास कर सकते हैं ये वैल्यू बेस क्वेशन है आप इसमें अपने विचार लिख सकते हैं कि आप लड़कियों की शिक्षा के लिए आप उनको उनके लाब बताएंगे शिक्षित बहू को स्विकार करेंगे यानि शिक्षा बजादा बहत्व देंगे तो ये सारा इसके अंदर आएंगे तो इस प्रकार इस पाठ के प्रश्ण उत्तर भी आपको असानी से समझ आ गए होंगे विडियो को लाइक से ओर करें कमेंट करें साथी साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले और अगर आपने अभी तक में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजे तक ही आगया आने वाले विडियोस के अपडेट सबसे भेले आपको मिले धन्यवाद